जब मैं आटे को इस तरीके से अपने चेहरे के ऊपर लगा रही थी तो मेरे हस्बैंड ने मुझसे पूछा कि अरे आटे को क्यों ख़राब कर रही हो? तो मैंने उनसे कहा मैं आटे को ख़राब नहीं कर रही, बल्कि आपके मैं दो हज़ार रुपये बचा रही हूँ। वो कह रहे वो कैसे, आटे को मुंह पे लगाकर दो हज़ार रुपये कैसे बचा रही हो? तो चलिए उनके साथ मैं आपको भी बताती हूँ कि कैसे आप दो हज़ार रुपये बचा सकते हो। गेहूं के आटे में इन तीन इंग्रेडिएंट को मिक्स करके अपने चेहरे के ऊपर लगा कर देखिए, आपके चेहरे के ऊपर गजब का ग्लो आएगा। अगर आपके चेहरे की डार्कनेस बढ़ती जा रही है, डार्कनेस इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि जगह जगह से ब्लैक ब्लैक पैचेस से दिखाई देने लग गए, जैसे कि वो मैल होती है, लेकिन वो मैल नहीं होती, स्किन का कलर ही वहाँ से चेंज हो जाता है, वो डार्क दिखाई देता है, यानी कि अनइवन स्किन दिखाई देती है। और अगर सनबर्न हो गया है, सूरज की हानिकारक किरणों से हमारी स्किन डैमेज हो चुकी है, तो वो उसको रिपेयर करेगा और इसके साथ साथ स्किन को मक्खन जैसी सॉफ्ट और मुलायम बनाएगा, स्किन को प्लम्पी बनाएगा, बच्चों जैसी स्किन कर देगा। और अगर चेहरे के ऊपर अनचाहे बाल हैं तो ये उसको भी उतारने के लिए पूरी तरह से सक्षम है। नमस्ते जी, आप सभी का आपके अपने channel beauty with nature by Sunita Saini में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? I hope आप सब लोग खुश होंगे। तो देरी के बिना चलते हैं अपनी रेमेडी की तरफ। सबसे पहले हमें चाहिए आधा चम्मच के करीब aloe vera gel. Friends, aloe vera gel हमारी स्किन को नेचुरल तरीके से मॉइस्चराइज करती है, हाइड्रेट करती है। स्किन का हाइड्रेट होना बहुत ज़रूरी है। जब हमारी स्किन हाइड्रेट रहती है तो हमारे चेहरे के ऊपर झुर्रियाँ और फाइन लाइंस भी देरी से आती हैं और हमारी स्किन नेचुरल तरीके से ग्लो करती दिखाई देती है। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच हनी यानी कि शहद। फ्रेंड्स, अगर आप हनी लेना नहीं चाहते या आपको सूट नहीं करता तो आप यहाँ पर ग्लिसरीन का इस्तेमाल कर सकते हो। हनी भी हमारी स्किन को नेचुरल तरीके से मॉइस्चराइज़ करेगा, स्किन को प्लम्पी बनाएगा। हनी में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, अपने इसी गुण के कारण ये हमारे चेहरे के ऊपर एक्ने मुहासों को भी आने से रोकेगा। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक capsule vitamin e oil का। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर आपको बोलूँगी अगर आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई है तो आप आधा चम्मच के करीब चाहे बादाम का तेल ऐड कर लीजिए और या नारियल का तेल ऐड कर लीजिए या जैतून का तेल, यानी कि आपने यहाँ पर दो ऑयल लेने हैं ताकि आपकी स्किन बिल्कुल भी ड्राई ना हो, क्योंकि ड्राई स्किन के ऊपर बहुत ही जल्दी रिंकल्स और फाइन लाइंस आने लग जाती हैं। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच गेहूं का आटा। फ्रेंड्स, पहले हम इसको मिक्स करके देखेंगे, अगर हमें ज़रूरत लगी तो हम इसमें थोड़ा सा कच्चा दूध ऐड करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं लग रही कि इसमें मैं कुछ और ऐड करूं।
लेकिन अगर आपका ये पेस्ट थिक तैयार होता है तो आप इसमें थोड़ा सा कच्चा दूध ऐड कर लीजिए ताकि आपकी ऐसी पेस्ट तैयार हो जाए जो आपके चेहरे के ऊपर आसानी से लग जाए। फ्रेंड्स, गेहूं का आटा सिर्फ चपातियाँ बनाने के काम नहीं आता। सूरज की हानिकारक किरणों की वजह से हमारी स्किन के जो सेल्स डैमेज हो जाते हैं ये उसको भी रिपेयर करता है, यानी कि ये सनबर्न को भी ठीक करता है और हमारे चेहरे के अनवांटेड हेयर को भी रिमूव करने की पूरी क्षमता रखता है। देखिए फ्रेंड्स, फेस पैक बिल्कुल रेडी है। फेस पैक लगाने से पहले अपने फेस को साफ़ कर लेते हैं। मैं अपने फेस को साफ़ करने के लिए कच्चा दूध ले रही हूँ, मैं इसमें कुछ भी ऐड नहीं कर रही। लेकिन अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप इसमें आधा चम्मच के करीब हनी या ग्लिसरीन ज़रूर ऐड करें ताकि आपकी स्किन मॉइस्चराइज भी हो। वैसे तो कच्चा दूध अपने आप में ही एक मॉइस्चराइज़र है, ये नॉर्मल स्किन के लिए तो बहुत ही अच्छा वर्क करता है। और जिन लोगों की स्किन ऑयली है वो अगर उनको सूट करता है तो इसमें नींबू का रस ऐड कर लें, दो से तीन बूंदें। और अगर आपको नींबू का रस सूट नहीं करता तो आप यहाँ पर टमाटर का रस ऐड कर लें और उससे अपने फेस को साफ़ करके देखें। फ्रेंड्स, आप कुछ दिन लगातार इस्तेमाल करके देखें। आप होम रेमेडीज़ को ऐसे ना समझें जो महंगे महंगे ट्रीटमेंट कराने के बाद भी रिज़ल्ट नहीं मिलते, ऐसे ऐसे रिज़ल्ट दे जाती है ये हमारे चेहरे के ऊपर। ठीक है जी, अब हम अपना फेस पैक लगाएंगे। मुझे बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि आप अपनी skin care routine भी हमारे साथ शेयर कीजिए कि आप अपनी स्किन के ऊपर क्या लगाते हो और आप क्या खाते हो। प्लीज़ हमारे साथ अपनी पूरी रूटीन शेयर कीजिए। फ्रेंड्स, अगर मैं इस चैनल पर अपनी वो डेली रूटीन शेयर करूंगी तो इसमें घोचपोच सी हो जाएगी, इसलिए मैंने एक दूसरा चैनल बनाया है जिसमें मैं आप सभी के साथ अपनी डेली रूटीन शेयर करूंगी और उसमें ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं ऐड होगी, उसमें दो से तीन मिनट की ही वीडियो डालूंगी। आप वहां पर जाकर उस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। चैनल का नाम है सुनीता सैनी व्लॉग्स। ठीक है जी, और नोटिफिकेशन ऑन करना बिल्कुल ना भूलें ताकि अब जब भी मैं अपनी कोई वीडियो डालूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन बहुत आसानी से मिल जाए। फ्रेंड्स, फेस पैक को हमेशा नीचे से ऊपर की तरफ लगाना चाहिए। इस फेस पैक को सभी यूज़ कर सकते हैं। जिन लोगों की ऑयली स्किन है वो भी इसका इस्तेमाल करें। वो इसमें कुछ बूंदें टमाटर के रस की ऐड कर लें या नींबू के रस की ऐड कर लें और फिर लगा कर देखें। फ्रेंड्स, अगर आपके चेहरे के ऊपर बहुत ज़्यादा दाग धब्बे हैं तो आप इसमें नींबू का रस ज़रूर ऐड करें, लेकिन तभी ऐड करना है आपने अगर आपको सूट करता है, वरना आपकी स्किन को नुकसान हो सकता है। ठीक है जी, क्योंकि नींबू का रस में ब्लीच प्रॉपर्टीज़ होती है, वो हमारे चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करने के लिए बहुत अच्छा वर्क करता है। और कल आलू का रस भी हमारे स्किन के दाग धब्बों को लाइट करने के लिए बहुत अच्छा वर्क करता है। देखिए फ्रेंड्स, फेस पैक लग चुका है। अब मैं आपको मिलती हूँ दस मिनट के बाद।
देखिए फ्रेंड्स, फेस पैक को लगे दस मिनट हो गए हैं। अगर आपके अनवांटेड हेयर हैं यानी कि अनचाहे बाल हैं तो आपने इसको हफ्ते में एक बार दो मिनट रब भी करना है। रब करने से होगा क्या, आपके जो बाल हैं वो इस आटे के अंदर चिपक जाएंगे और जब आप उसको रब करोगे तो वो धीरे धीरे उतरने स्टार्ट हो जाएंगे। पहले कम उतरेंगे। अगर आप इसको रेगुलर करते रहोगे, एक तो जो चेहरे के आसपास मैल सी दिखाई देती है वो भी धीरे धीरे रिमूव होने लग जाएगी और धीरे धीरे आपके अनचाहे बाल भी ख़त्म होने लग जाएंगे। ठीक है जी, मैं आपको बताती हूँ कैसे इस तरीके से आपने रब करना है। ऐसा करने से देखिए आपको हल्का हल्का ना फील भी होगा कि आपके हेयर इस आटे के अंदर चिपक रहे हैं। और अगर यहाँ पर है वहाँ पे भी आपने ऐसे ही करना है, ठीक है। और जिनके फेस के ऊपर ऐसा कोई इशू नहीं है वो डायरेक्टली अपने फेस को वॉश कर सकते हैं। मैं भी आपको अपना फेस साफ करके दिखाती हूँ। देखिए, अब मैं अपने फेस को वॉश करके आती हूँ और आपको दिखाती हूँ इसका फाइनल रिज़ल्ट। देखिए फ्रेंड्स, अब टाइम है अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने का। मैं अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ कर रही हूँ अपनी बनाई क्रीम से। आप भी अपने फेस को वॉश करने के बाद स्किन को मॉइस्चराइज़ ज़रूर किया कीजिए। तो आप भी गेहूं के आटे को इस तरीके से अपने फेस के ऊपर लगाइए, अपनी स्किन को खूबसूरत बनाइए। तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।